खून से लत्पत मिली डिटाइड करमचारी की लास मचा हलकम सूचना पर पहुची भारी संक्या में पुलिस पोर्स स्वागत है सभी दर्षकों का गिलोला स्रावश्ती न्यूट चैनल में अगर आप लोगों ने भी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा कर चैनल को सस्क्राइब करें साथी साथ बिला आइकन दबाए ताकि सभी ख़बरों की नोटिफिकेसन आपको मिलती रहे ख़बर उत्तर प्रदेश के जनपर स्रावश्ती के राप्ती बायराज से है जहां राप्ती बायराज पर बने सिचाई दिभाग के कालोनी में उस समय हलकम मच गया जब मबेसी चराने वालों ने रिटायर करमचारी की लास बरामदे में खून से लस्पत देखी जिसके जानकारी पुलिस को दी सूचना मिलते ही भारी संक्या में पुलिस फोर्स मोके पर पहुँच गई साथी साथ थाना प्रभारी निरचक मली पूर रामपाल यादो भी मोके पर पहुँचे और कारवाई में जुट गए मिली जानकारी के मुताबिक कोतवाली भिंगा चेतर के केसवा पुर निवासी स्याम किसोर मिस्रा पुत्र बचैलाल मिस्रा सिचाई बिभाग में चोकिदार के पत पर तैनात थे जो नौ वर्स पूर रिटार्ड होकर मली पूर थाना चेतर के राप्ती बाराज पर बने दून से लगपत पाया गया है पुलिस हर पहलू पर बार्गी की से जाच परताल कर रही है मौके पर फॉरसिक टीम भी के मदद ली गई है वह इस्तानी ग्रामिलों के मुताबिक चोकिदार बहुत ही सुल्जे हुए वेक्टी थे वह सभी लोगों की मदद बेजिदक किया क स्रावस्ती से सामने आई है जहां रिटायड करमचारी की इट से कुचल कर grade मिर्मन तरीके से के सद्व कर दि कर दिया नहीं है जहांद भारिस संख्या में स्रावस्ती जील्जे पर पहुचिए जिद ज्रूर इसपी भी मौके पर पहुचे है और घटिस्तल्रिक कर पत्त से सामने आई है जहां पर एक रिटार्ड करमचारी की दर्दनाथ तरीके से मौत हो गई है वही भारी संक्या में जिले की पुलिस पोर्स मौके पर पहुंची है जिसके बाद सौकु कबजे में लेकर पंचनामा भरकर बोड़ी को पोस्ट मार्श्टम के लिए मर्चरी ह एक बजे एक गाउं पढ़ता है लेक्समनपूर कोठी पियस मलीपूर में जहां से सूचना मिली की एक व्यक्ति का मर्डर कर दिया गया है यहां मौके पहुंचने पर पता चला कि एक व्यक्ति है जिसका नाम है श्यामकिशोर मिश्रा और उसकी उम्र पैंसट वर्स है और यह जब सो रहे थे तभी इनकी हत्या की गई है और प्रसंदिश्टी ऐसा लग रहा है कि इंटा मार के इनका सरकुचल के इनकी हत्या की गई है यह मूल निवासी भिंगा के हैं और 2018 में सिचाय विभाग से रिटायर हुए थे और तब से यही रह रहा है थे घर वालों को ज